हेलो वरीवान वलकम बैक, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके कंपनी अकाउंट के टेस्ट से रिलिटेट और आप में से मैजॉरिटी ये एकसेप्ट करेगी कि ये टेस्ट प्री प्लान है विकोस आज मौनिंग में 9 एम पे हमने आपको टेलिग्राम पे और इनफॉर्म कर दिया था कि आपका कंपनी अकाउंट का शेयर टॉपिक का टेस्ट होना है कल की क्लास में हमने आपको ये बताया कि शेयर के टॉपिक में कौन-कौन से कोश्ट बनते हैं केटेगरी आफ कोश्ट क्या है और रात में 9 बज़े क्या सपास आपको टेलिग्राम पे आपके कोश्ट में 7, 4, 9, 15 जो आपके मॉड्यूल के हैं इनका सल्यूशन का वीडियो भी प्रोवाइड कर दिया था तो आज किस वीडियो में जम टेस्ट की बात कर रहे हैं तो इस्टुडेंट के पॉइंट आफिस से टेस्ट में दो बातें सबस्यादा इंपॉर्टन होती है और मैं चाहता हूँ वो दोनों बातें आप अच्छे से समय लो सबसे पहली बात सर एक स्टुडेंट को इग्जामिनेशन में या फिर टेस्ट में टाइम बार्ड होना चाहिए मेरा मतलब है कि जो पर्टिकल कोश्टन जितने मास के लिए आ रहा है आप कितना टाइम एलाट करोगे एक्जामिनेशन में या यह कहें फाइल एक्जामिनेशन में वो टेस्ट में भी सेम एज इस होना चाहिए और सेकेंड जब हम बात कर रहे हैं प्रजेंटेशन की तो ब्लैक पैन, फॉर्मैट, नरेशन, इंट्री में करना वर्क नोट शुट भी वैरी क्लियर यह आपको पता ही है तो यह पेपर टाइम बार्ड हो, इसका अशूर्ण हम कर दे रहे हैं और प्रजेंटेशन अच्छी हो, इसका अशूर्ण आप लोग को देना होगा टाइम बार्ड कैसे होगा सर, बारा बज़े आपको यह वीडियो मिल रही है, जहां मैं आपको पेपर प्रोवाइट करने वाला हूँ, ठीक बारा बज़ के पंद्रा मेंट पर, मतलब साफ है वीडियो आपने देख ली वीडियो बहुत शॉट होगी, वापस से आप बारा टेम्ट के पेपर हुए है, ऐसे ही कोशन देखे आते हैं, सुरू के दो कोशन 10 मास के होगे, थर्ड कोशन 5 मास का होगा, तो बारा बज़ के पंद्रा मेंट पे आपको पेपर मिल जाएगा, एक बज़े तक, मतलब 45 मिट्स का टाइम सफीशेंट है, 25 नमबर कोशन करने के लिए 45 मिट्स का टाइम है, आराम से पेपर कर लो, और ठीक 45 मिट्स बाद, मतलब एक बज़ने के बाद, एक बज़े से एक बज़े से एक बज़े के 15 मिट्स तक, आप चाहें, तो इस वीडियो के कोमेंट सेक्शन में, आंसर कोमेंट करें, और अगर आप चाहते हैं, मैं आपकी प्रिंटेशन भी देखूं, मैजॉर्टी की देखने की पूरी कोश्च करूंगा, एक बज़ के 15 मिट्स से, वन थर्डी तक मिट्स अग्राम पर अवियलबल होगा, आप हमें सेंड कर सकते हैं आंसर, और हम जड़े चेक कर लें, आपका आंसर कैसा है, और एक इंप फर दी बेस्ट, और अल दी वेरी बेस्ट के आप ये पहला टेस्ट कंपनी अकाउंट का अच्छे से प्रफार्म करो, चलो, अल दी वेरी बेस्ट